है लोगाइस तो यहां पर हम साथ साफ कर रहे हैं अज मेरे कर बनेगा साथ सोवा और मेथी और आलू की सबजी बनेगी और यहां पर पालत का साथ बनेगा तो रिजिकाँ नहीं जानते बनाएंगे तो दिक्षाएंगे क्या बन रहाएं तो जोएं साग काट रहे हैं अच्छे से दुली आ है मैंने इसको दुली आ इसको कटकर लेते हैं और सोवा मेथी पालक और आलू की सब्सक्राइब बन चुकिए है और इसका दाल तो पहले हमें इसको कट कर लेंगे अभी कट कर रहा है हमें इतने और हैं कट कर लेते हैं तो यहां पे साग कट के रेडी हो गया है और चलते हैं बनाने की तरफ पका लेते हैं इसे भी और बहुत साफ सुत्रा मेरी शागत्रबू यह बहुत अच्छे से तो यहां पर आलू चाहूंगे इसमें क्या पढ़ेगा सुवा दू जो यह इसमें पढ़ेंगी यह सुवा मेथी का साथ पहले अच्छे से पक जाएगा उसके बाद में जैसे धनिया डालेंगे उस टाइट अच्छे में डालेंगे उसके अच्छे में डालेंगे अच्छादी में यह काम देख लेते हैं आज दूपरिया निकली भी बड़ लग रहा है मेरे कपरे सूखे नहीं है अभी जीगे इस अबले चलते हैं बहुत सारे कप्ड़ों जारे गई तो गईज यहां पर मेरा साग रेटी हो रहा है और इसमें हम डाल रहे हैं आटा चावल का बगी साग अच्छे से मेरा कप चुका है और इतने अद्रक और मिर्ची नमग भी पड़ चुका है वस इसको छौग लगाना है सिरुप कि अद्रक और सोवा मेथी का शाथ बन चुका है यह यह बन लिया गई देखी और इस साइब भी साथ बन रहा है अब इसको और थोड़ा सा पकाना बढ़ी हां से इसे खटाई भी मैंने डाली है दो तीन और इसमें हमने एक कटोरी डाल भी डाली है पुरत की डाल डाली है अब इसे हम अद्रक मिर्ची और लहसुन खेंग इन सब्सक्रीगे से छोन देंगे अब इसको अच्छे से और पकाएंगे अब अब जो अब बन गया कितना ज्यादा निकल चुका है इसमें से कीपीज की यह जो सीटी हो गई है तो शारा पानी फेड़े था इस से शावल इसमें रिडी हो चुका है इसमें तड़का में रिडी होला है साग के लिए तो इसमें जीरा जा चुका है और इतना अजा रहे हैं कम करो तो यह इंग पड़ चुका है तो लाल मिर्च तीन तीन पिस गया इसके लिए बाकी अग्रक लेह तूम और हरी मिर्च पहले ही पड़ गया था तो गई यहां पे तड़का रेडी हो गया और अब हम कर देते हैं गैस ओफ तो गईस देख लेजें बीकुड रेडी हो गया और बहुत अच्छी सी कुजबू आ रही है आप इसे दाल भी बोल सकते हैं और साग भी बोल सकते हैं और तो अपने ओपर है क्या बोलना है वाकि बहुत जादा टेश्टी बना हुआ है जाई तो मेरा खाना कंप्लीट हो गया और मैं थारी अपने रेडी कर लिए खाने के लिए इसमें भरवा मिर्चा है और साग और ये दाल है आलू सुवा मिथी कि शाग है और प्याज है बस तो हम जारे खाने बाकि टेश्ट करेंगे फिर बताएंगे कैसा है तो खाना बहुत ही टेश्ट किया है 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 कि अब्रीवाइन जैसरी श्याम राधी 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 वेकम आप सबीक हमारे व्लोग में और गयाईज आप लोग कैसे है आई हो आप सब लोग बहुत अच्छी होंगे और मैं जा रही थी शादी में तो इसमें रेडी हुई हूँ और जा रही हूँ क्योंकि महिला संगीत और मेहंदी वगएर हम नहीं दिखा पाया है तो डिरेक्ट शादी में जा रहे हैं और फिर चल रहे हैं शादी में कैसे लग रहे है हम हाँ क्योंकि मैं जब रेडी हो रही तो मैंने नहीं दिखाया क्योंकि बहुत लेट हो गया हूँ ऐसी बहुत ज्यादा टाइम हो गया है और बस निकल रहे हैं अभी क्योंकि बहुत ज्यादा लेट हो गया है देखो किते उजे पहुंसते हैं ठीक है नहीं हो जा रहा है हुआ है डिद्स वहाइं सेली है वह नहीं सो रहे है वह नहीं जारे शाथी में कि ठंदाका महीना परिश्कान हो जाएंगी तीडारी नहीं टो गई लगिष्ए लाखेंपूर से मतालिवाση के शारी को मिद्डेट मिदू भी ढोलाँ इसके बाद में है और यहां भी बोर्ड लगा हुआ है देख लीजिए सीता पूर लखनो का इसे इतना ही रिखा था लखी पूर शाय क्लोमीटर और सीता पूर लखनो यह सब है देख लीजिए अ अ अ हलो एबेटरों को हम लोग पहुंचे हैं लाखीमपूर शादी और यहां पहुंचे हैं लहां पिर जा रहे हैं अबिया कम से कम लग जाएंगे तस फिंडर तो लगी जाएंगे लेकिन हमने सोचा अपना वीडियो यहीं पर फिनिश करते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी फिर और उसके बाद में जाएंगे शादी में और उसका भी वीडियो बनेगा बहुत लंबी हो जाएगी हमारी बीटिक और इतनी लंबी वीडियो भी कोई देखता भी नहीं है तो ठीक है गाइस बिलेंगे अपने next video में तब तक के लिए भाइबाय जैसे शेंब रदी रदी अगुटने ही ओर्ण